हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कूलर की कंप्लीट वायरिंग कैसे की जाती है। दोस्तों तीन Rotary switch के साथ ये ये देखिए दोस्तों, ये प्लास्टिक वाला कूलर है। इसमें दोस्तों तीन Rotary switch लगे हुए होते हैं। दोस्तों इसमें एक Rotary switch पंप का होता है, एक फ़ैन का होता है एंड एक स्विंग का होता है। तो फ्रेंड इसकी कंप्लीट वायरिंग कैसे करते हैं आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड वीडियो शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड, ये चार वायर मेन कूलर मोटर के हैं जो दोस्तों एयर मोटर है। ये दो वायर दोस्तों सप्लाई के हैं, ये वायर वाटर पंप के हैं एंड ये वायर स्विंग मोटर के हैं। सो फ्रेंड चलिए अब कनेक्शन कैसे करनी है मैं आपको बताता हूँ। इस प्रकार का ये देखिए यहाँ पर तीन Rotary switch लगे हुए हैं। तो फ्रेंड हमें सबसे पहले क्या करना है, एक सप्लाई का वायर ले लेना है। कोई भी एक वायर ले लें, कोई भी ले लें इसमें से। अब फ्रेंड जो कूलर के चार वायर आए हुए हैं, इनमें से जो ब्लू वायर है, कॉमन वायर है, जो कूलर मोटर का ये कॉमन वायर होता है, एक ये ले लेना है। अब फ्रेंड इसके बाद एक वायर हमें वाटर पंप का ले लेना है, कोई सा भी एक ले सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड हमें एक वायर ले लेना है स्विंग मोटर का, और फ्रेंड इनको एक जगह जोड़ देना है। एक जगह जोड़ने के बाद दोस्तों इस पर टेप करके कंप्लीट कर लेना है। तो इस प्रकार से इसको जोड़कर इस पर टेप लगा लेते हैं। देखिए दोस्तों इन सभी तारों पर मैंने टेप लगा दी है। फ्रेंड सप्लाई का एक वायर बचा हुआ है जो फ्रेंड इसको ये देखिए, जो रोटरी के तीनों रोटरी हैं जो दोस्तों, इसके जो एल पॉइंट हैं जिन पर तीनों पर एल का निशान लगा हुआ है, इस वाले वायर को तीनों रोटरी के जो एल वाले पॉइंट है तीनों के साथ कनेक्ट करना है। ये देखिए दोस्तों एल पॉइंट है यहाँ पर और दूसरी रोटरी का यहाँ पर एल पॉइंट है। तो फ्रेंड इस प्रकार से ये देखिए हमको दो वायर और ले लेने हैं छोटे, और तीन वायर एक जगह इस प्रकार से जोड़ देने हैं। और फ्रेंड जो बीच वाले रोटरी है इसके एल वाले पॉइंट पे सबसे पहले लगाना है, और इसके बाद दोनों रोटरी के एल पॉइंट के साथ एक एक वायर कनेक्ट कर देना है। ये देखिए दोस्तों इस प्रकार से सप्लाई का दूसरा वायर तीनों रोटरी के साथ कनेक्ट हो गया। और फ्रेंड एक वायर बचा हुआ है वाटर पंप का, इसको वाटर पंप वाले Rotary switch के साथ कनेक्ट कर देना है। अब एक वायर बचा हुआ है फ्रेंड स्विंग मोटर का, इसको स्विंग वाले Rotary switch के साथ कनेक्ट कर लेना है। स्विंग वाले Rotary switch के साथ इसको लगा देना है। तो चलिए जल्दी से इसको भी लगा लेते हैं। अब फ्रेंड मेन जो कूलर मोटर है इसके तीन वायर बचे हुए हैं, काला एंड सफ़ेद।
लाल।
दोस्तों जो लाल वायर है ये बिल्कुल लो स्पीड का है। इसको जो दोस्तों Rotary switch है कूलर वाला चार पोल वाला, इसका जो पहला नंबर है जिस पर एक नंबर का निशान लगा हुआ है, लाल वायर को इसके साथ लगा देना है इस प्रकार से। अब फ्रेंड दूसरा वायर है वाइट वायर जो कि मीडियम स्पीड का है, जहाँ पर रोटरी का दो नंबर वाला पॉइंट है, दो नंबर का निशान लगा हुआ है, यहाँ पर ये वाइट वायर सफ़ेद वायर लगा देना है इस प्रकार से। ये देखिए फ्रेंड लग गया।
अब दोस्तों एक वायर बचा है ब्लैक जो कि थ्री स्पीड का है। यहाँ पर तीन नंबर लिखा हुआ है Rotary का, इसको यहाँ पर लगा देना है। यहाँ पर ये तीन नंबर का निशान लगा हुआ है Rotary switch के ऊपर। तो इस प्रकार से दोस्तों इसको भी यहाँ पर लगा लेना है। ये देखिए दोस्तों लगा दिया। अब देखिए दोस्तों हमारी जो वायरिंग है ये कंप्लीट हो चुकी है। सो फ्रेंड आप भी इस प्रकार से प्लास्टिक वाले कूलर की वायरिंग कर सकते हैं जिसमें तीन Rotary switch लगे हुए होते हैं। सो फ्रेंड वायरिंग करके हमने इसको कंप्लीट फिट कर दिया है। तो चलिए अब चला के देखते हैं। तो ये देखिए दोस्तों हमारा जो कूलर है अच्छे से वर्क कर रहा है। ये दोस्तों इसकी मोटर चल रही है लो मीडियम हाई स्पीड में। एंड फ्रेंड इसका वाटर पंप भी चल रहा है। तो आप भी इस प्रकार से प्लास्टिक वाले कूलर की वायरिंग कर सकते हैं घर पे आसानी से। आज की वीडियो में इतना ही। अच्छा लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.